बेटी का बहुत चर्चत मानला होगी है, उसको लेकर काफी चर्चाएं भी हो रही है, कहीं न कहीं कानुन जोस्ता पर सवाल खिया उस बड़की ने कन्योज में बहुत पुराने मौलाना जिनका योगदान सिक्षा के छेत्र में मौलाना साब से समाचबादियों का बहुत पुराना रिष्टा रहा है, आज वो हमारे बीच में नहीं है, हम उनके योगदान का धन्यवाद भी देते हैं, और आज जब उनके किये हुए कामों को उनके परिवार, उनके सहेवी साथियों की जिम्मेदारी आगे बढ़ाना हो, मौनाना अफाक साहब का बहुत योगदान राय सिक्षा के छेते। मौनाना अफाक साहब ने जहां अपने दिन धर्म के वारे की में जो जानकारियां या सच्चाईयां जो बताते थे लोगों के लीच में कैसे भाईचारा आए। मौनाना फाक साब ने हमेशा कोशिस की लोगों के बीच में रह करके कि एक दूसरे का सम्मान लोग कैसे करें उसके लिए जीवन भर वो मौना फाक साब याद किये जाएंगे और वो लगातार काम करते रहे उनकी इक्षा थी कि कन्योज में एक वो इनिवस्टी बना दें भविस्टी में उनका जो सपना था इनिवस्टी बनाने का वो पूरा जरूर करेंगे जहां तक प्रदेश में घटनाए हो रही हैं तुखत है आज अखवारों ने लिखाया कि छिवरा मौ में एक माने अपने बच्चे की हत्या करते अगर वो ख़बर सही है तो सोचो समाज में क्या चलना है और समाज में आज भूग के कारड़ लोग की जान जा रही है एटा की खवर अगर आप सुनेंगे तो दंग रहे जाएंगे कि आखकार एटा में ऐसी भी घटना हो सकती है और प्रदेश में किस तरीके से पुलिस, सरकार और परसासर लोगों को पैसे के लि जिस तरीके से उसकी इज़त पर सवाल खड़े किये हैं पुलिस के लोगों ने और केवल इस बात को डरा करके कि तुमारे पती की अगर नहीं मानोगे इन बातों को ले करके तो तुमारे पती की हत्या कर दी जाएगे तुमारे पती का एंकाउंटर हो जाएगा तो यही है भारती जनता पार्टी का असली चहरा के जहां फूंक से लोग मर रहे हैं, भारती जनता पार्टी का असली चहरा यहां बेटियों की इस्जत नहीं है, बेहनों की इस्जत नहीं है, यही भारती जनता पार्टी का असली चहरा है, यही जनता देख रही है और हमें ल बढ़ा है कि सीता राम ये नहीं परिवहाशा का है इनका ज्यान। नौकरी भैया नहीं मिल रही है युवाउग को अब रेटार्मेंट हो रहा है को ये अब तो आप लोग सोचें नौकरी के लिए अगर आपने बोट दिया होगा तो नौकरी मिलेगी आपको अगर आपने नौकरी के लिए बोड दिया है तो नौकरी का इंतजार करिए शाय सब नौजवानों को नौकरी मिल जाए और ये जो हाईवे पे जो जान जा रही है लोगों के इसके जिम्दाद सरकार है और सरकार इसलिए है के सबसे ज़्यादा पैसा कौन बसूर लाए टोल किसकी जिम्दाद में जा रहा है अगर टोल जा रहा है तो सरकार की जिम्दाद में जा रहा है तो सुरक्षा का इंतजाम करना लोगों का सफर आसान हो लोगों का सुरक्षे सफरों उसकी जिम्मेदारी भी सरकार की है सरकार को अपनी जिम्मेदारी निभानी चाहिए समय ऐसा था जहां पर पुलिस लगती थी एम्बूलेंस उपलब दोती थी अखिर कर वो चीज़ा कहा है सड़क का डोल लेने के लिए अपनी जेव में जा रहा है उनकी सरकार में लेकिन सुरक्षा की नाम पर सरकार क्या कर रही है पत्रकारों को भी लगाता है अब अपनी सुरक्षा स्वेम करें